So hello and welcome. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास टेंथ का सोशल साइंस का chapter number two land resources का नेक्स्ट टॉपिक। तो आज का जो वीडियो का हमारा टॉपिक है वो है लैंड डिग्रेडेशन एंड कंजर्वेशन। मतलब ये जो लैंड जो हमें फ्री ऑफ कॉस्ट जो मिला हुआ है, इसका डिग्रेडेशन कैसे हो रहा है। डिग्रेडेशन का मतलब होता है ये खराब कैसे हो रहा है और इसको किस तरीके से जो है कंजर्व किया जा सकता है, इसके बारे में हम लोग बेसिकली जो है पढ़ने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं। We have inherited our land from our ancestors. मतलब ये जो भी जमीन जो हमें मिली हुई है ना, ये जमीन हमें कहाँ से मिली है? हमारे एंसेस्टर्स से जो है मिली हुई है, मतलब हमारे पूर्वजों से जो है मिली हुई है। We need to hand over this land to the next generation in good condition. तो अगर हमें हमारे एंसेस्टर ने अच्छे कंडीशन में इस लैंड को दिया है तो हमारी भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हमारे बाद जो आने वाले जनरेशन होगा उस जनरेशन को भी हम लोग अच्छे से क्या करें, इस लैंड को जो है प्रोवाइड करें। ह्यूमंस कैन इंप्रूव और degrade land through their activities. अब देखो, जो सॉइल है या जो लैंड है उसको इंप्रूव करना है या उसको खराब करना है, ये ह्यूमन की एक्टिविटीज पर जो है क्या करता है, डिपेंड करता है। How do we access the quality of land. अब हम लोग किस तरीके से हम लोग मतलब कहाँ की जो लैंड है वो अच्छी है और कहाँ की लैंड जो है खराब है, इसको जानने के लिए हमारे पास कुछ तरीके हैं। ठीक है, हम लोगों को कैसे पता चलेगा कि जमीन की क्वालिटी अच्छी है या जमीन की क्वालिटी खराब है, तो यहाँ पर बताया जा रहा है one measure could be how much vegetation और animal the land can support suitability. अब यहाँ पर हम लोग जमीन को ये देखेंगे कि वो जो जमीन है उस जमीन पर जो है कितने पेड़ पौधे जो है उग सकते हैं और कितने एनिमल वहां पर रह सकते हैं। अगर ये कंडीशन अच्छा रहा तो हम लोग बोलेंगे कि जमीन बहुत अच्छी है, अगर ऐसा नहीं रहा तो वो जमीन खराब है। This capacity will vary from place to place. ये जो कैपेसिटी जो हम लोग बात कर रहे हैं ना वेजिटेशन का और एनिमल्स का, ये हर जगह पे अलग-अलग जो है हो सकता है। It can not be same for a desert and evergreen forest. Obvious सी बात है, हम डेजर्ट का कंपैरिजन जो है एवरग्रीन फॉरेस्ट से नहीं कर सकते हैं। ठीक है, When this capacity of land to support life decreases, we say land is degraded. अब हम लोग ये देखेंगे तीन चार साल में कि पहले साल वहां पर कितने पेड़ पौधे थे, कितने एनिमल वहां पर अच्छे से सरवाइव कर रहे थे। फिर अगले साल देखेंगे कि वहां पर कितने पेड़ पौधे नए उग रहे हैं और कितने जानवरों को वहां से खाना पानी मिल रहा है। फिर इस तरीके से दो तीन साल तक हम लोग देखेंगे और जब दो तीन साल तक एनालिसिस करने के बाद हमें यह पता चलेगा कि जिस जगह की जमीन का हम लोग एनालिसिस कर रहे हैं वहां पे जो है पेड़ पौधे कम उग रहे हैं और वहां पर एनिमल्स भी जो है अब वहां पे कम सर्वाइव कर पा रहे हैं, तो हम लोग बोलेंगे कि ऐसी जो जमीन है वो जमीन क्या है, डिग्रेड हो रही है, खराब हो रही है।
For example, if the land is covered by sand after a flood, no vegetation growth. जैसे कि एग्जाम्पल के लिए अगर क्या होता है, बारिश होता है या बाढ़ आता है, उसके कारण से जमीन के ऊपर वाले हिस्से पर क्या होता है, सैंड का लेयर जो है स्प्रेड हो जाता है। तो जब ऊपर वाले हिस्से में सैंड का लेयर स्प्रेड हो जाएगा तो वहां पे वेजिटेशन ग्रो जो है नहीं होगा। This land is degraded because plants and animal cannot get their nutrition from it like they got early before the flood. अब बारिश के बाद अगर किसी जमीन पर जो है अगर सैंड का लेयर अगर स्प्रेड हो गया तो इसके कारण से ना तो एनिमल को और ना ही क्या बोलते हैं ट्री को न्यूट्रिशन मिलेगा, क्योंकि दोनों को न्यूट्रिशन अल्टीमेटली सॉइल से ही मिलता है। तो हम लोग यहाँ पर यह बोलेंगे कि अगर बाढ़ आती है और किसी जमीन पर अगर सॉइल का लेयर स्प्रेड हो जाता है तो वो जो जमीन होती है वो डिग्रेड हो जाती है, पहले जैसे नहीं रहती है। Human activities can lead to land degradation in many ways. अब ये जो लैंड है ये किस तरीके से डिग्रेड होती है? कुछ रीजन तो नेचुरल कैलामिटी है, जैसे अर्थक्वेक का आना, फ्लड का आना, इसको तो हम कंट्रोल नहीं कर सकते। तो कुछ लैंड जो खराब होती हैं वो इस रीजन से होती हैं, लेकिन मैक्सिमम जो रीजन है लैंड के डिग्रेड होने का वो ह्यूमन की एक्टिविटीज हैं। और ह्यूमन की किस तरीके की एक्टिविटीज जो होती है वो लैंड को डिग्रेड करती है, देखते हैं। When we plough dry land और land with a high gradient, the wind and water erodes the loosened soil. जब हम किसी जमीन पर क्या करते हैं, हल चलाते हैं या किसी हाई ग्रेडियंट मतलब जहां पर जो है बहुत ज्यादा स्लोप है, जमीन ज्यादा ढलाऊ है, अगर ऐसे जमीन पर अगर हम लोग क्या करते हैं, अगर टिल्टिंग करते हैं, टिल्टिंग करने का मतलब है खेत की जुताई करते हैं, तो इसके कारण से क्या होता है, हवा के कारण और बारिश के कारण जो होता है वो जो सॉइल है जिसकी हमने जुताई की थी वो सॉइल क्या होता है वहां से जो है बह जाता है। Leaving behind only large size particle and pebbles. अब जब यहाँ पर हम लोगों ने खेती करने के लिए जमीन की जुताई की, बारिश के कारण, हवा के कारण ऊपर का जो लेयर होता है वो उड़ के चले जाता है और वहां पर बचते क्या हैं, बड़े-बड़े साइज के पार्टिकल्स और पीबल्स जो है, कंकड़ जो है बचते हैं। The land then become unfit for the pasture और एग्रीकल्चर। और इस तरीके की जमीनें ना तो पास्चर करने के लिए, पास्चर मतलब जानवरों को खिलाने के लिए, पेड़ पौधे के लायक भी नहीं रहती है, और ना वो जमीन जो है क्या होती है, एग्रीकल्चर करने के लिए बच पाती है। You read the example of the Rajasthan canal in the previous lesson. Desert subsoil has a high salt content. हमने जैसा कि लास्ट वीडियो में देखा हुआ था या अपने क्लास में भी पढ़ा होगा या स्कूल में भी पढ़ा होगा कि राजस्थान में जो है एक कैनल आती है जो कि पंजाब से पानी को राजस्थान तक पहुंचाती है। इस कैनल का नाम है इंदिरा कैनल करके, ठीक है। तो इंदिरा कैनल जो है क्या है, बेसिकली राजस्थान के उन इलाकों पर वाटर की सप्लाई को इंश्योर करती है जहां पर बारिश बहुत कम होती है। तो राजस्थान में जो है इंदिरा कैनल्स के थ्रू क्या किया जाता है, डेजर्ट एरिया पर पानी जो है पहुंचाया जाता है।
Desert subsoil has a high salt content. Canal irrigation in a desert area causes the salt to dissolve in the water and rise to the top of a form of a land at a hard, uh, hard crust over the soil. जब किसी भी जमीन पर हम लोग कैनल के थ्रू या किसी भी दूसरे मीडियम से अगर इरिगेशन करते हैं और उस जमीन पर अगर पानी बहुत ज़्यादा देर तक क्या हो जाता है, जमा हो जाता है, तो इसके कारण से क्या होता है, जो सॉइल के अंदर में जो हमारे जो यूजफुल चीज़ें होती हैं, यूजफुल चीज़ें जिसके कारण से न्यूट्रिशंस वगैरह मिलता है, तो एक ही खेत पर बहुत देर तक पानी जमा होने से क्या होता है, जो ज़मीन के अंदर जो सॉल्ट होते हैं या वाटर के अंदर जो सॉल्ट होते हैं वो दोनों आपस में मिक्स हो जाते हैं। ऑब्वियस सी बात है, सॉइल में फर्टिलिटी कब होगी, जब उसमें सॉल्ट होगा, बहुत सारे मिनरल्स होंगे। तो सॉल्ट जो होता है बहुत दिनों तक पानी के साथ कांटेक्ट में रहने के कारण वो पानी के साथ क्या हो जाता है, डिसॉल्व हो जाता है और ऊपर वाले हिस्से पर जो है आ जाता है। आप लोगों ने कई बार नोटिस किया होगा, देखना आप किसी एक जगह पर अगर बहुत दिनों तक पानी जमा है तो उसके कारण से जब पानी सूखता भी है तो वहां पर व्हाइट कलर का लेयर जो है आ जाता है। यही व्हाइट कलर का लेयर जो होता है वो सॉल्ट होता है, जो सॉल्ट जो होता है वाटर के साथ डिसॉल्व हो चुका होता है। और ये जो खेत जो होता है जहां पर सैंड जो होता है या सॉल्ट जो होता है वो मिक्स हो जाता है वाटर के साथ, यहाँ पर प्लांट्स को हम लोग ग्रो जो है नहीं कर सकते। This is also an example of land degradation. ये एक एग्जाम्पल है हमारा किसका, लैंड डिग्रेडेशन का। In Punjab, Haryana, western UP, large tracts of agriculture land are irrigated. Flood irrigation causes water logging which leads to salinization of the soil. ठीक है, वही चीज बोल रहा है कि जो पंजाब है, हरियाणा है, वेस्टर्न यूपी है, जहां पर बहुत सारे इरिगेशन फैसिलिटीज हैं, तो इन इरिगेशन फैसिलिटीज को यूज करने के कारण वहां पर क्या देखा जा रहा है कि वहां के जो सॉइल का जो सॉल्ट है वो वाटर के साथ मिक्स हो रहा है, पूरा का पूरा सॉल्ट क्या हो रहा है, गायब हो जा रहा है। और इसके कारण से वहां पर एग्रीकल्चर अच्छे से नहीं हो पा रहा है, क्योंकि न्यूट्रिशन चीजें तो पूरी की पूरी डिसॉल्व हो जा रही हैं। तो इसके कारण से वहां पर बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजर यूज किया जाता है, पेस्टिसाइड्स वगैरह यूज किए जाते हैं, जिसके कारण से और भी अदर प्रॉब्लम्स होती हैं। तो जब किसी एक जगह पर या तो बाढ़ के कारण या इरिगेशन करने के कारण पानी बहुत दिनों तक जब जमा हो जाता है तो वहां के सॉइल खराब हो जाती है, और इसी को क्या बोलते हैं हम लोग, सेलिनाइजेशन ऑफ सॉइल जो है बोलते हैं। ठीक है, In the dry areas of Gujarat, Madhya Pradesh and Maharashtra, excessive grazing is the main cause of land degradation. Punjab, Haryana और यूपी वाले रीजन में ज्यादा पानी का यूज करना क्या होता है, लैंड का डिग्रेडेशन का रीजन है। जबकि गुजरात हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, महाराष्ट्र हो गया, इन सारे एरियाज पर जो है एनिमल्स की जो ग्रेजिंग होती है वो बहुत ज्यादा होती है। तो जब एनिमल क्या करते हैं, छोटे-छोटे घास को खाते हैं तो उस घास को उखाड़ लेते हैं। तो घास को जब उखाड़ते हैं तो जो छोटे-छोटे प्लांट्स, छोटे-छोटे जो घास होते हैं, उनकी जो रूट्स होती हैं उसके साथ सॉइल भी क्या होती है, उखड़ कर आ जाती है, जिसके कारण से सॉइल का डिग्रेडेशन होता है।
Grazing more livestock than the land can support destroy not just the grass and the other vegetation but also expose the soil which get degrades because of the wind erosion. वही चीज है, जब जो जानवर जो होते हैं जब छोटे-छोटे घास को खाते हैं तो वो उखड़ता है घास, तो जमीन के अंदर में जो उनके जड़ें जो होती हैं, जो रूट्स जो होते हैं, उसके कारण मिट्टी जमा होती है, उसमें से मिट्टी फंसी हुई होती है। तो जब खेत से क्या होता है या जो ग्रेजिंग एरिया होता है वहाँ से एनिमल जब ग्रेज करते हैं तो मिट्टी भी उखड़ कर आ जाती है। इसी कारण से जो है क्या होता है, सॉइल का इरोजन होता है। In open cast mining the top soil is removed and a large pit is dug to extract mineral. दो रीजन तो हमने देख लिया, एक तो एग्रीकल्चर करने के कारण होता है, दूसरा ग्रेजिंग करने के कारण होता है, तीसरा बहुत सारे जगह जो होते हैं जैसे हमारे छत्तीसगढ़ हो गया, झारखंड हो गया, उड़ीसा हो गया, ये तीन चार स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पर बहुत ज्यादा मिनरल्स मिलते हैं। तो मिनरल्स कहाँ से मिलता है? जमीन के अंदर से मिलता है। तो मिनरल को एक्सट्रैक्ट करने के लिए कई बार क्या किया जाता है, काफी बड़े-बड़े पिट्स जो होते हैं, गड्ढे जो है वो कर दिए जाते हैं। After the mining operation end the land has large pits with the debris, debris strew all over. जब एक जगह पर माइनिंग कंप्लीट हो जाती है तो माइनिंग कंप्लीट होने के बाद उस जगह को जो है वैसी ही जो है क्या कर दिया जाता है, छोड़ दिया जाता है, ठीक है, जिसके कारण से बहुत बड़े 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 गड्ढे हो जाते हैं। जैसे आप लोगों ने दल्ली राजहरा सुना होगा कि दल्ली राजहरा से जो है पहले बीएसपी को क्या मिलता था, रॉ मटेरियल मिलता था। जब दल्ली राजहरा का रॉ मटेरियल खत्म हो गया उसके कारण से दल्ली राजहरा में बहुत बड़े बड़े गड्ढे जो है हो चुके हैं। वो भी एक सॉइल डिग्रेडेशन का एक एग्जाम्पल है। It is unfit for agriculture और एनी अदर यूज। अब वो गड्ढे इतने बड़े-बड़े होते हैं कि वहाँ पर एग्रीकल्चर कर पाना पॉसिबल ही नहीं है या कोई दूसरी एक्टिविटी वहाँ पर परफॉर्म ही नहीं की जा सकती है। This is another example of land degradation. तो मिनरल्स का एक्सट्रैक्शन करना भी लैंड डिग्रेडेशन का एक एग्जाम्पल है। Mining is one of the main cause of degradation of forest land in Jharkhand, Chhattisgarh, Madhya Pradesh and Orissa. हमारे ये जो आसपास के जो स्टेट्स हैं, जैसे उड़ीसा हमारा बॉर्डरी, बॉर्डरिंग स्टेट है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़, झारखंड है, ये सब आपस में टच्ड हैं और इन सारे रीजन्स पे मिलते हैं मिनरल। तो मिनरल के एक्सट्रैक्शन के लिए पिट्स होते हैं, माइनिंग होते हैं, जिसके कारण से बहुत ही ज्यादा जो होता है सॉइल का डिग्रेडेशन जो है होता है, ठीक है। तो हम लोगों को मिनरल के एक्सट्रैक्शन से फायदा तो होता है, लेकिन उसके कारण बहुत सारे नुकसान भी जो है होते हैं। Another way in which land is degrades is by grinding limestone for the cement industry and talc for the clay, clay pottery industry. कई बार क्या होता है कि हम लोग क्या करते हैं, लाइमस्टोन जो होता है, लाइमस्टोन भी जमीन के अंदर से मिलता है। तो सीमेंट बनाने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट जो रॉ मटेरियल होता है वो लाइमस्टोन होता है। तो सीमेंट के प्रोडक्शन के लिए चाहिए होता है लाइमस्टोन, लाइमस्टोन मिलता है जमीन के अंदर में। तो इसके कारण भी जो है क्या किया जाता है, माइनिंग की जाती है। तो माइनिंग करने के कारण क्या होता है कि वहाँ से मिट्टी फिर से खराब होनी चालू हो जाती है। इसके अलावा जो पोटरी इंडस्ट्री होती है, पोटरी इंडस्ट्री मतलब जो कुम्हार वगैरह मिट्टी वगैरह के जो सामान बनते हैं उसके लिए भी मिट्टी चाहिए होता है। तो उसके लिए भी जो पोटरी जो होते हैं, पोटरी मैन जो होते हैं वो क्या करते हैं, जमीन को खोदना चालू कर देते हैं। तो ये भी एक सॉइल डिग्रेडेशन का कारण है।
Huge amount of fine dust particle are carried by the wind and the settle on the nearby land. और क्या होता है, जब हम लोग आ, ये लाइमस्टोन निकालते हैं या पोटरी आर्टिकल बनाने के लिए मिट्टी को एक जगह से निकालते हैं तो उसके कारण से उस जगह का जो मिट्टी वो हवा के कारण क्या होता है, उड़ जाता है और दूसरे जगह पर शिफ्ट हो जाता है। This particle layer prevents the soil from absorbing water. और यही सारे छोटे छोटे पार्टिकल्स जो होते हैं बरसात के दिनों में क्या करते हैं, वाटर के एब्जॉर्प्शन को जो है कम कर देते हैं। ठीक है, तो सोच सकते हो कि सॉइल डिग्रेडेशन जो है किस लेवल पर जो है हो रहा है। ठीक है, In the last few years, the discharge of contaminated water by the industries has also caused water and the land pollution in various parts of India. अब एक और मेन रीजन है लैंड के डिग्रेड होने का, वो है बहुत सारे इंडस्ट्रीज से निकलने वाला जो गंदा पानी होता है, क्योंकि कोई भी इंडस्ट्री हो, चाहे ग्लास का हो, चाहे सीमेंट का हो, चाहे किसी भी चीज का हो, थोड़ा बहुत जो है क्या होता है, वाटर की रिक्वायरमेंट होती है। कहीं पे ज्यादा वाटर की रिक्वायरमेंट होती है तो कहीं पर कम वाटर की रिक्वायरमेंट होती है। तो वाटर का रिक्वायरमेंट होने के बाद वो जो गंदा पानी जो होता है उसको कई बार कर, क्या कर देते हैं, इंडस्ट्री वाले जो होते हैं वो डायरेक्टली रिवर में डिस्चार्ज कर देते हैं या किसी खुले जमीन पर जो है पानी को बहा देते हैं, जिसके कारण से वाटर पॉल्यूशन तो होता ही है, साथ ही साथ लैंड पॉल्यूशन भी होता है। इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है यमुना रिवर। यमुना रिवर जो होता है वो दिल्ली से, दिल्ली के किनारे से फ्लो होता है और दिल्ली के आसपास यूपी से बहुत सारे जो है क्या होते हैं, ऐसे इंडस्ट्रीज हैं जो कि अपने गंदे पानी को डायरेक्टली क्या कर देते हैं, यमुना में जो है डाल देते हैं, जिसके कारण से यमुना का पानी जो है बहुत ही ज्यादा क्या हो गया है, पुअर क्वालिटी का हो गया है, बहुत ज्यादा खराब हो चुका है। ठीक है, It is estimated that about 13 to 19 crore hectares of land in India are currently degrade. हमारे इंडिया में सोच सकते हो 13 से लेके 19 करोड़ हेक्टेयर, एक हेक्टेयर में होता है लगभग लगभग ढाई एकड़, तो इसको अगर एकड़ में कन्वर्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा, बहुत ही ज्यादा हो जाएगा। ठीक है, चालीस पचास हाँ करोड़ एकड़ जमीन जो है वो क्या हो चुका है, डिग्रेड हो चुका है। Of this around 28% is degraded forest. और ये जो जितना भी 13 से लेके 19 हेक्टेयर करोड़ है ना, करोड़ हेक्टेयर जो जमीन है उसका लगभग 28% जो है वो फॉरेस्ट है। ठीक है, फॉरेस्ट सॉइल है। 56% जो है वाटर के कारण इरोड हो चुका है and rest is wind eroded और सलाइन। और बाकी जो जमीनें खराब हुई हैं उसका रीजन क्या है, या तो हवा के बहने के कारण अपने साथ वो मिट्टी को ले गई है, या फिर बहुत ज्यादा पानी के यूज करने के कारण वो सलाइन हो चुकी है। About 4.8 lakh hectare of land is degraded in Chhattisgarh. India में देखो 13 से लेकर 19 करोड़ हेक्टेयर है, जबकि हमारे छत्तीसगढ़ में अकेले 4.8 लाख हेक्टेयर जमीन खराब हो चुकी है। This is 35% of the state's total land area. और हमारे छत्तीसगढ़ का जितना भी एरिया है, हमारे छत्तीसगढ़ का टोटल एरिया कितना है, one lakh thirty five thousand one hundred ninety two kilometre square में फैला हुआ है। तो इसका लगभग 35% एरिया जो है क्या है, जमीन जो है डिग्रेड हो चुका है। ठीक है, ये हमारे छत्तीसगढ़ का टोटल एरिया है, उस एरिया का 35% एरिया पूरा डिस्ट्रॉय हो चुका है, खराब हो चुका है।
The cause of degradation is mostly water erosion and acidification of soil. और इसके खराब होने का सबसे बड़ा रीजन क्या है? वाटर का इरोजन होना, वाटर का क्या करना, खराब करना, वाटर पॉल्यूशन होना और बहुत सारे पेस्टिसाइड्स वगैरह यूज करने के कारण एसिडिफिकेशन होना। Which affects crop. Acidification can be controlled by adding lime to the soil. ये जो सॉइल का जो एसिडिटी जो बढ़ जाता है उसका रीजन क्या है? पानी का यूज करना। तो अगर हमें सॉइल से अगर एसिड को कम करना है तो हम उसके में क्या कर सकते हैं, हम लोग उसमें बेस डाल सकते हैं, ठीक है। एसिड और बेस पढ़ा होगा आपने, ये सुना होगा। तो अगर जमीन एसिडिक हो चुकी है तो उसमें हम लोग क्या मिक्स कर सकते हैं, बेस डाल सकते हैं, लाइक लाइम जो है इसमें ऐड कर सकते हैं, जिसके कारण से वो सॉइल की फर्टिलिटी फिर से वापस आ सकती है। In Durg, Janjgir, Korba, Raipur district mining has caused land degradation. और जो ये जो मेन जो डिस्ट्रिक्ट है, इन डिस्ट्रिक्ट्स पर क्या हो रहा है, लैंड का डिग्रेडेशन काफी ज्यादा हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर माइनिंग्स होती हैं। There are many ways of tackling land degradation. Afforestation in the pasture can address the problem in some extent, especially on land that is not longer suitable for agriculture. हमारे पास ऐसे बहुत सारे तरीके हैं जिससे हम लोग क्या कर सकते हैं, लैंड डिग्रेडेशन को जो है कम कर सकते हैं। थोड़ा ग्रेजिंग कम कर सकते हैं, एफॉरेस्टेशन मतलब प्लांट ज़्यादा से ज़्यादा ट्री हम लोग कर सकते हैं, एग्रीकल्चर में टेक्नोलॉजी में कुछ चेंजेस करके भी कर सकते हैं। Similarly, ensuring proper irrigation according to the water holding capacity of the land can help prevail the water logging and the salinization. जिस जमीन को जितनी पानी की रिक्वायरमेंट है सिर्फ उतना ही पानी अगर हम लोग देंगे तो वो जो सॉइल जो एसिडिटी बढ़ रही है सॉइल की, सॉइल का जो सेलिनाइजेशन हो रहा है, जो सॉल्ट जो हो रहे हैं वो बाहर निकल कर आ जा रहे हैं, वो नहीं होगा। तो अगर हमें अच्छे से अपने नेक्स्ट जनरेशन को सॉइल को या लैंड को अगर, अ, क्या करना है, आगे पहुंचाना है, तो हमें कुछ मेजर्स तो लेने ही पड़ेंगे। अदरवाइज आने वाले फ्यूचर जनरेशन के लिए ये जो लैंड है वो एक मर्सी बन जाएगा। मर्सी मतलब एक तरीके से एक जो है श्राप बन जाएगा, इस ज़मीन पर वो कुछ नहीं कर पाएंगे। तो हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमें अच्छे से सॉइल, सॉइल का, लैंड का यूज़ करना है ताकि नेक्स्ट जनरेशन भी अच्छे से इसको यूज़ कर सके।